हेलो बच्चों, how are you? Hope all of you are fine. बच्चों, आज का लेक्चर में मैं PERIODIC TABLE के बारे में डिस्कस करने वाला हूँ। So we are going to start a new topic, periodic table. ठीक है, तो आज ये इंट्रोडक्शन क्लास होगा PERIODIC TABLE का। Periodic table is a very common topic for ICSE student, जो आईसीएसई में हो क्लास 10 में, सीबीएसई वालों लोग को भी ये कॉमन है एंड स्टेट बोर्ड्स में भी ये चैप्टर है। So that is the reason कि ये टॉपिक एक बहुत इंपॉर्टेंट सा कॉन्सेप्चुअल टॉपिक है जो हर एक बच्चा को आना चाहिए। बच्चों, आज का लेक्चर होगा इंट्रोडक्शन क्लास PERIODIC TABLE के बारे में। आज हम लोग डिस्कस करेंगे कि किस तरह से PERIODIC TABLE का जो कॉन्सेप्ट है, जो मॉडर्न PERIODIC TABLE हम लोग देखते हैं, वो किस तरह से वो डेवलप हुआ, आया कैसे वो कॉन्सेप्ट, ठीक है। और बात करेंगे अर्लियर क्लासिफिकेशंस के बारे में कि किस तरह से अर्लियर क्लासिफिकेशन किया गया एलिमेंट्स के बारे में। So my name is Nabarun Bhattacharya and this is your channel Nabarun EASY CHEMISTRY. तो आज का हम लोग का जो लेक्चर है वो होगा PERIODIC TABLE के बारे में, राइट। बच्चों, अगर मैं तुमसे पूछूँ कि कैलेंडर क्या चीज को लेकर डील करते हैं, तो बोलोगे सर कैलेंडर तो मंथ, डेज, डेट, इवेंट्स इसके बारे में आइडिया देता है, राइट। क्या कैलेंडर में देखने से हम लोग का 12 महीना में क्या हो रहा है नहीं हो रहा, सारा इवेंट्स का एक बायोडाटा नहीं मिल जाता है? एट ए ग्लांस तुम सबको तुमको पता चल जाएगा कि कौन सा इवेंट कौन सा डेट पे हो रहा है, कौन सा डे पे हो रहा है। एग्जैक्टली इसी तरह से जो एलिमेंट्स डिस्कवर हुआ है, जो एलिमेंट्स है, वो सारे एलिमेंट्स का प्रॉपर्टीज हम लोग को ये PERIODIC TABLE से मालूम चल जाता है। लेकिन उससे पहले तो हम लोगों को PERIODIC TABLE के बारे में पता करना है कि ये देखा कैसे जाता है, कौन-कौन सा इंफॉर्मेशन यहां से मिलता है। तो सबसे पहले आज हम लोग स्टार्ट करेंगे किस चीज से, एलिमेंट्स से। What are elements? बच्चों, एलिमेंट्स किसे कहते हैं? क्योंकि PERIODIC TABLE में तो डे, मंथ्स ये सब नहीं होता है, PERIODIC TABLE में होता है एलिमेंट्स। तो व्हाट आर एलिमेंट्स? एलिमेंट्स हम लोग किसे कहते हैं? बच्चों, एलिमेंट्स आर प्योर सब्सटेंसेस। ये क्या होता है? Pure substances.
राइट। अब प्योर सब्सटेंसेस किसे कहेंगे, राइट? प्योर सब्सटेंसेस होता है जो सिमिलर टाइप ऑफ एटम से बनते हैं, उसको हम लोग प्योर सब्सटेंस कहते हैं, राइट। तो जैसे हो गया तुम्हारा हाइड्रोजन, जैसे हो गया कार्बन, जैसे हो गया ऑक्सीजन, जैसे हो गया नाइट्रोजन, ये सब बच्चों एलिमेंट्स हैं। तो PERIODIC TABLE में जो भी तुम देख रहे हो वो सारे के सारे एलिमेंट्स हैं। तो एलिमेंट्स क्या हुआ बच्चों? प्योर सब्सटेंसेस, ठीक है। Pure substance are generally represented by some of the other formula, right. तो यहां पे एलिमेंट्स किसे कहेंगे बच्चों? एलिमेंट्स में सिमिलर टाइप्स ऑफ एटम्स होगा। जैसे H, H is the symbol of hydrogen, तो H2, right, is the formula. Carbon के लिए C हो गया, ऑक्सीजन के लिए O2 हो गया। तो ये सब बच्चों क्या है? एलिमेंट्स है, राइट। तो PERIODIC TABLE डील्स करता है एलिमेंट्स के लिए। ओके, अब आते हैं क्लासिफिकेशन क्या होता है। क्लासिफिकेशन क्या होता है नाउ, तो हम लोग ये देख रहे हैं कि PERIODIC TABLE क्या चीज से डील करता है, एलिमेंट से लेके डील करता है। अब इस एलिमेंट्स को हम लोग को क्लासिफाई करना है। बच्चों क्लासिफिकेशन मतलब क्या होता है? What is the meaning of classification? चलो सपोज करो कि तुम्हारे क्लास में 50 स्टूडेंट है, 50 स्टूडेंट है तुम्हारे क्लास में। तुम्हारे क्लास टीचर ने एक दिन क्लास में आके बोला कि बच्चों आज तुम लोगों को मैं डिफरेंट फ्रूट्स बांटने वाला हूं। तो क्या-क्या फ्रूट्स तुमको दिया? सपोज कर लो तुमको दे दिया एप्पल, ठीक है, और दिया ऑरेंज। तो टीचर ने मुझे कहा, या टीचर ने हम लोग को कहा कि आज बच्चों तुम लोग को हम एप्पल देंगे और ऑरेंज देंगे, ठीक है। अब 50 स्टूडेंट्स है, अब टीचर को कैसे पता होगा किसको एप्पल अच्छा लगता है किसको ऑरेंज अच्छा लगता है, ठीक है। एक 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 करके देने में तो बहुत टाइम लग जाएगा। तो टीचर ने क्या किया, बोला ठीक है जिसको जिसको एप्पल खाना है वो सारे लेफ्ट साइड में आ जाओ और जिसको जिसको ऑरेंज खाना है वो सारे मेरे राइट साइड में आ जाओ, ठीक है। तो हो क्या गया, इससे दो ग्रुप बन गया। समझ में आ रहा है, इसमें दो ग्रुप बन गया। अब इमेजिन कर लो कि एप्पल वाला ग्रुप में 20 स्टूडेंट आ गया, तो बाकी 30 स्टूडेंट आ गया बच्चों ऑरेंज वाला ग्रुप में। अब टीचर को पता चल गया ग्रुप को देख के कि इतने सारे बच्चों को एप्पल अच्छा लगता है तो इसको मैं एप्पल दूंगा।
और जब उसने ये वाला ग्रुप को देखा तो उसको ये पता चल गया कि इतने सारे बच्चों को ऑरेंज अच्छा लगता है तो इसको ऑरेंज दूंगा। तो ये हो गया क्लासिफिकेशन। क्लासिफिकेशन का फायदा क्या हुआ ना, तुम एट ए टाइम तुम देख के ही बता दोगे कि जो सारे कॉमन प्रॉपर्टीज, जो सारे कॉमन कैरेक्टर वाले जो प्रॉपर्टीज का जो सब्सटेंस है या जो पर्सन है यहाँ पे, वो सब एक ग्रुप में आ गए। जो सारे सेम कैटेगरी का, जो सारे सेम कैरेक्टर का, जो सारे सेम प्रॉपर्टीज का एलिमेंट्स है वो एक ग्रुप में आ गए। तो इससे क्या हुआ बच्चों, हम लोग को जो पढ़ना, जो स्टडी करना एलिमेंट्स का, वो और आसान हो गया, क्योंकि इंडिविजुअली एक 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 करके स्टडी करना तो ये बहुत लेंदी प्रोसेस हो जाता है, इट्स टाइम टेकिंग हो जाता है और डिफिकल्ट भी हो जाता है ना, याद रखना। तो अगर हम लोग क्लासिफाई करते हैं, अगर हम लोग सिमिलर वाला एलिमेंट्स को एक साथ एक ग्रुप में रख देते हैं, तो इससे हम लोगों को फायदा क्या होता है ना, हम लोग का स्टडी जो है, स्टडी ऑफ एलिमेंट्स जो है वो कंसाइज हो जाता है, वो शॉर्ट हो जाता है, ठीक है। एट ए ग्लांस हम लोग को सारा आइडिया हो जाता है कि ये एलिमेंट्स, कौन सा एलिमेंट कैसा बिहेव कर रहा है, राइट। तो this is the advantage of classification. Okay बच्चों, तो इसको हम लोग एडवांटेज कहेंगे क्लासिफिकेशन का। ओके, तो अर्लियर क्लासिफिकेशन कैसे किया गया, कौन किया, अब इसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। तो PERIODIC TABLE किस चीज से डील करता है, एलिमेंट से डील करता है, ठीक है। और ये हम लोगों को आइडिया देता है कि कौन एलिमेंट का क्या प्रॉपर्टीज है इन कॉमन। सबसे पहले बच्चों जो क्लासिफिकेशन लाया था वो है लेवॉइजियर। बच्चों लेवॉइजियर इन्होंने सबसे पहला क्लासिफिकेशन लाया एलिमेंट्स को मेटल्स एंड नॉन मेटल्स में बांट दिया। इन्होंने मेटल्स और नॉन मेटल्स में सारे एलिमेंट को क्लासिफाई कर दिया, ठीक है, मेटल्स और non metals. So this was the first classification. माना जाता है कि ये पहला क्लासिफिकेशन है जो लेवॉइजियर ने स्टार्ट किया था, जो तब के टाइम में जो अवेलेबल जो था एलिमेंट्स उसको उन्होंने मेटल्स और नॉन मेटल्स में बांट दिया। मतलब जो भी अवेलेबल था उसको मेटल्स और नॉन मेटल्स में उन्होंने क्लासिफाई कर दिया, ठीक है। लेकिन जैसे जैसे एलिमेंट्स डिस्कवर होते गए, ठीक है, ये सारे के सारे हम लोग मेटल्स और नॉन मेटल्स में फिट नहीं हो रहे थे, लगा कि केमिस्ट को और भी कुछ क्लासेस होना चाहिए। जैसे बच्चों बोलते हैं कि नॉन मेटल्स, नॉन मेटल्स में तो कुछ नॉन मेटल्स सॉलिड स्टेट में पाए जाते हैं, कुछ नॉन मेटल्स लिक्विड स्टेट में पाए जाते हैं, कुछ नॉन मेटल्स तो गैसियस स्टेट में पाए जाते हैं, ठीक है। उसी तरह मेटल्स भी कुछ मेटल्स सॉलिड स्टेट में पाए जाते हैं तो कुछ मेटल्स क्या लिक्विड स्टेट में भी पाए जाते हैं। तो केमिस्ट को लगा कि नहीं और ज्यादा क्लासिफिकेशन होता तो और अच्छा होता और ज्यादा से ज्यादा इंफॉर्मेशन हम लोग को एट ए टाइम मिल जाता। तो इसके बाद क्या हुआ, इसके बाद आया डॉबेरिनियर, ठीक है। इसके बाद आता है सीन में डॉबेरिनियर। अब डॉबेरिनियर ने एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सा कॉन्सेप्ट लाया। रादर उन्होंने फर्स्ट टाइम अलग-अलग एलिमेंट्स को लिंक करके दिखाया कि नहीं, इन लोगों को में भी कुछ लिंक हो सकता है। तो उन्होंने क्या किया, तीन एलिमेंट्स को एट ए टाइम लिया, ठीक है। कौन-कौन सा एलिमेंट्स, उन्होंने तीनों एलिमेंट को ऐसे चूज किया in the increasing order of atomic mass, जैसे कि अगर पहला और लास्ट वाला एलिमेंट का अगर मैं एटॉमिक मास का मीन निकालता हूं तो वो बीच वाला का आ जाता है। जैसे सपोज करो मैंने तीन एलिमेंट लिया ए बी सी, मान के चलते हैं कि पहला वाला का एटॉमिक मास है वन, बीच वाला का है टू और इसका है लास्ट वाला का है थ्री। तो ये मैंने एटॉमिक मास मान लिया, राइट। तो डॉबेरिनियर ने एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सा लिंक बनाया। उन्होंने दिखाया कि अगर मैं पहला और लास्ट वाला का जोड़ देता हूं atomic mass one plus three by two और उसका मैं मीन निकाल लेता हूं तो बच्चों कितना आ रहा है यहाँ पे, टू आ रहा है। तो ये जो एटॉमिक मास जो निकल रहा है मीन, ये एक्चुअली इसका बराबर है, ये एक्चुअली इसका इक्विवेलेंट आ रहा था। वेरी इंटरेस्टिंग, राइट। तो इस तरह से उन्होंने कुछ एलिमेंट्स को तीन ग्रुप या ग्रुप ऑफ थ्री एलिमेंट्स जिसको हम लोग ट्रायड्स कहेंगे, उन्होंने इस तरह का कुछ ट्रायड्स बनाया। तो आप कुछ रियल एग्जाम्पल ले लेते हैं। तो कौन-कौन सा रियल एग्जाम्पल हो गया बच्चों, जैसे Lithium, sodium, potassium, right, lithium, sodium और पोटेशियम। चलो लेते हैं लिथियम, सोडियम, पोटेशियम। बच्चों लिथियम का एटॉमिक मास कितना है? सेवन, तो मैं इसको सेवन यहां पे लिख लेता हूं। सोडियम का एटॉमिक मास कितना है बच्चों? ट्वेंटी थ्री, और पोटेशियम का कितना होता है? थर्टी नाइन। तो देखो अगर मैं सेवन प्लस थर्टी नाइन जोड़ता हूं, सेवन प्लस थर्टी नाइन को अगर मैं ऐड करता हूं और बाई टू मैंने उसका मीन निकालता हूं तो कितना आ रहा है? ट्वेंटी थ्री। क्या ट्वेंटी थ्री इसके साथ मैच नहीं कर रहा है बीच वाला के साथ? बस यही तो है ट्राइड्स, इसी को तो हम लोग ट्राइड्स कह रहे हैं। ट्राइएड्स बच्चों, ट्राई मतलब तीन, एड्स मतलब होता है add, A D S. Triads किसको कहेंगे? ट्राइड्स मतलब होता है the group of three elements, जिसको उन्होंने डोबेराइनर ने क्या किया, इस तरह से जो जो ग्रुप ऑफ एलिमेंट्स को बनाया, उन्होंने तीन तीन का ग्रुप बनाया था, जिसका उन्होंने मास कैसे निकाला था, एक पहला वाला और तीसरा वाला को जोड़ दिया, उसका मीन निकाला, तो मीन निकाल के देख रहा था कि बीच वाला जो है, जो मिडिल वाला एलिमेंट्स है, उसका मास का बराबर आ रहा था या इक्वल आ रहा था, इक्विवेलेंट आ रहा था। ठीक है, इस तरह से उन्होंने और भी कुछ ट्राइड्स बनाया था। तो जैसे ये मैंने एक एग्जाम्पल दिया, ठीक है, जैसे लिथियम, सोडियम, पोटेशियम, अभी मैंने दिखाया कि किस तरह से ये ट्राइड्स काम कर रहा था। उसी तरह calcium, strontium, barium, calcium, strontium, barium, ठीक है, इसका भी उन्होंने क्या किया, ट्राइड निकाला। ठीक है, इनको भी ट्राइड निकाला। तो कैल्शियम का बच्चों मास कितना होता है? फोर्टी, राइट, कैल्शियम का मास होता है फोर्टी, स्ट्रोंटियम का कितना होता है? एटी एट, राइट, और बेरियम का बच्चों कितना होता है, राइट, one thirty seven, one thirty seven. तो अगर मैं ये दोनों को जोड़ देता हूं, ये दोनों को अगर जोड़ देता हूं, ऐड करते हैं और ऐड करके अगर हम उसका मीन निकालते हैं तो देखेंगे कि वो मीन जो आएगा बच्चों वो देखना ये इसका क्लोज वैल्यू होगा। तो इस तरह से डोबेराइनर ने क्या किया, एक क्लास बनाया, एक क्लासिफिकेशन किया कि एलिमेंट्स को उन्होंने तीन तीन करके बांट दिया और उसका क्लासिफिकेशन किया। तो और भी हो सकता है, जैसे क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, इसका भी हो सकता है, ये भी एक ट्राइड्स हो गया। ठीक है, अगर देखना इसका और इसका मास तुम जोड़ते हो, जोड़ के उसका मीन निकालते हो तो it will be very close value to the bromine. तो ब्रोमीन का जो एटॉमिक मास है उसका बहुत क्लोज आ रहा था। तो इस तरह से डोबेराइनर ने क्या किया, कुछ एलिमेंट्स का ग्रुप बनाया और ये तीन तीन ग्रुप करके जो देख रहा है इसको उन्होंने क्या कहा, ट्रायड्स कहा, इसको उन्होंने ट्रायड्स कहा। ठीक है, लेकिन डॉबरेनियर्स का ये जो क्लासिफिकेशन था ये ज़्यादा दिन तक चला नहीं, क्योंकि जैसे जैसे एलिमेंट डिस्कवर होते गए तो वो ये फॉलो नहीं कर पा रहा था। क्यों? क्योंकि जब मीन निकाल रहे थे तो इसका वैल्यू इतना ज़्यादा डिफरेंस आ जा रहा था कि वो वैल्यू बीच वाले के साथ मैच नहीं कर रहा था। ठीक है, तो मतलब क्या है कि डॉबरेनियर का जो कॉन्सेप्ट है वो कुछ ही एलिमेंट तक लगा, ज़्यादा एक्सपैंड नहीं हो पाया। ठीक है, समझ में आ रहा है? ओके, इसके बाद तो बच्चों एक इंटरेस्टिंग सा क्लासिफिकेशन लाया न्यूलैंड्स। न्यूलैंड्स तो न्यूलैंड्स थोड़ा म्यूजिक के शौकीन थे, ठीक है, न्यूलैंड्स थोड़ा म्यूजिक के शौकीन थे। तो न्यूलैंड्स एक, जैसे हम लोग जानते हैं बच्चों, न्यूलैंड्स ने क्या किया, जैसे म्यूजिक का कितना नोट्स होता है, राइट, सा रे गा मा पा धा नी, फिर ये रिपीट हो रहा है सा, ठीक है, सा रे गा मा पा धा नी सा, ठीक है। तो बच्चों न्यूलैंड्स थोड़ा म्यूजिक का शौकीन थे, तो हम लोग जानते हैं कि इसको हम लोग डो रे मी फा सो ला टी डो भी कहते हैं। तो देखो बच्चों रिपीट हो रहा है, one two three four five six seven eight is the repetition of the first notes. जो पहला नोट है उसका रिपीटेशन हो रहा है एट। तुम अगर सात से स्टार्ट करते हो one two three four five six seven and then eight, अगर रे से स्टार्ट करते हैं तो one two three four five six seven फिर एट, तो मतलब every seventh note is the repetition of the first note, isn't it? मतलब हर सात के बाद आठ जो आ रहा है उसका प्रॉपर्टीज पहले वाले के साथ मैच कर रहा है। न्यूलैंड्स इस तरह से एलिमेंट का एक लिंक या हम लोग कह सकते हैं कि उसको क्लासिफिकेशन किया था। तो जैसे कि मान के चलो मैं lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine. फिर कौन आता है बच्चों फ्लोरीन के बाद? देखो नोबेल गैस तब डिस्कवर नहीं हुआ था जब न्यूलैंड्स ने ये लॉ लाया था, ठीक है। तो न्यूलैंड्स जब ये लॉ लाया था तब ये नोबेल गैस डिस्कवर नहीं हुआ था। तो फ्लोरीन के बाद कौन आता है? डायरेक्ट चल जाएँगे सोडियम, फिर आ गया सोडियम के बाद मैग्नीशियम, फिर आ गया एल्यूमिनियम, फिर आ गया बच्चों बताओ सिलिकॉन, फिर फॉस्फोरस, फिर सल्फर, फिर क्लोरीन। फिर क्या आ जाएगा क्लोरीन के बाद? आर्गन नहीं लेंगे क्योंकि तब तो नोबेल गैस डिस्कवर ही नहीं हुआ था, राइट। तो क्लोरीन के बाद आर्गन नहीं लेके चल जाएँगे पोटेशियम, पोटेशियम के बाद चल जाएँगे कैल्शियम। चलो बच्चों एक चीज देखते हैं, मतलब यहाँ पे लिथियम ये देखो lithium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, फिर आ रहा है सोडियम। मतलब लिथियम और सोडियम का प्रॉपर्टीज एक है, ठीक है। लिथियम भी मेटल है, सोडियम भी मेटल है, हम लोग को पता है, आज भी पता है कि आज भी PERIODIC TABLE में ही होता है। Sodium, magnesium, aluminium, silicon, phosphorus, sulphur, chlorine, potassium, sodium और पोटेशियम का भी प्रॉपर्टीज एक है। मतलब हो गया ना कि ये ग्रुप ऑफ एलिमेंट्स हो गया कि जो सिमिलर बिहेव करता है। बच्चों ये repetition of the similar behaviour को हम लोग कहते हैं पीरियोडिसिटी या पीरियोडिक फंक्शन, राइट। तो ये जो रिपीट हो रहा है, प्रॉपर्टी कुछ एलिमेंट के बाद रिपीट हो रहा है, इसको हम लोग पीरियोडिसिटी कहते हैं। तो न्यूलैंड्स, न्यूलैंड्स को लगा कि ये पीरियोडिसिटी क्यों हो रहा है, because of the atomic mass, ठीक है। तो न्यूलैंड्स इसका नाम दे दिया न्यूलैंड्स लॉज ऑफ ऑक्टेव्स, इसको लॉज ऑफ ऑक्टेव्स कहते हैं बच्चों, लॉज ऑफ ऑक्टेव्स। ऑक्ट मतलब आठ, वेव्स, सा रे गा मा पा धा नी सा, रिपीट हो रहा है, ठीक है। तुम कहीं से भी स्टार्ट करो, जैसे मैं कार्बन से स्टार्ट कर लेता हूँ, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, sodium, magnesium, aluminium, silicon. तो एट एलिमेंट कौन सा हुआ, सिलिकॉन हुआ कि नहीं? तो कहीं से भी तुम स्टार्ट कर लो, फ्लोरीन, तो fluorine, sodium, magnesium, aluminium, silicon, phosphorus, sulphur, chlorine आ रहा है ना एट एलिमेंट। तो मतलब ये जो क्लास ऑफ एलिमेंट्स है ये सिमिलर प्रॉपर्टीज वाला एलिमेंट्स है। तो this was the classification made by Newlands. तो न्यूलैंड का क्या लॉ था ना, the periodic function या periodic properties of the element are due to their atomic mass. बच्चों एक चीज ध्यान देना है, न्यूलैंड ने जो सजाया था एलिमेंट्स को increasing order of atomic mass के अनुसार सजाया था। <coughs> एक्सक्यूज मी, ओके। तो increasing order of atomic mass के अनुसार उन्होंने सजाया था, राइट। तो इसीलिए उसको लगा कि एटॉमिक मास ही होगा कारण, क्योंकि इसके लिए प्रॉपर्टीज जो रिपीट कर रहा था, ठीक है। तो ये लॉस भी बहुत ज्यादा दिन तक नहीं चला, क्योंकि जैसे जैसे हेवियर एलिमेंट डिस्कवर होते गए तो वो तो बच्चे फॉलो नहीं कर रहे थे। सोच के देखो कि फ्लोरीन के बाद कौन आता है, नियॉन आता है कि नहीं, क्लोरीन के बाद आर्गन आता है। मतलब once the noble gas were discovered, जैसे नोबेल गैस डिस्कवर हुआ उसके बाद तो बच्चों नाइन्थ एलिमेंट आ रहा था, एट एलिमेंट तो नहीं हो रहा था। तो उसका मतलब क्या हो गया, न्यूलैंड लॉज ऑफ ऑक्टेव्स वहां पे सक्सेसफुल नहीं रहा। इसके बाद तो हम लोग का हीरो एंटर करता है, यस, कौन, जो हम लोगों का PERIODIC TABLE का फॉर्मेट बनाया था, हम लोग को दिखाया कि ग्रुप और पीरियड का जो कॉन्सेप्ट है जो लाए थे, कौन, yes it is Dmitri Mendeleev, right, it is Dmitri Mendeleev.
Dmitri Mendeleev. तो दिमित्री मेंडेलीव्स बच्चों ये एक रशियन केमिस्ट है, ठीक है। इन्होंने पहला बार ग्रुप और पीरियड का कॉन्सेप्ट लाया था। तो इन्होंने क्या किया बच्चों, इन्होंने भी increasing order of atomic mass के अनुसार एलिमेंट को सजाया, ठीक है, एक के बाद एक के बाद एलिमेंट को सजाया in the increasing order of their atomic masses, ठीक है। लेकिन इंटरेस्टिंग बात यह था कि इन्होंने कुछ ऐसा हॉरिजॉन्टल रोज और वर्टिकल कॉलम बनाया हुआ था, राइट। तो हॉरिजॉन्टल रोज इस तरह से सेवन हॉरिजॉन्टल रोज उन्होंने बनाया। How many? Seven horizontal rows बनाया। इस रोज का उन्होंने नाम दे दिया पीरियड, इसको हम लोग पीरियड्स कहते हैं बच्चों, ठीक है। तो हॉरिजॉन्टल रोज जो होता है उसको हम लोग पीरियड्स कहते हैं। और वर्टिकल कॉलम्स इस तरह से उन्होंने आठ वर्टिकल कॉलम्स बनाया, उसको उन्होंने नाम दे दिया ग्रुप्स। समझ में आया बच्चों? ओके, तो दिमित्री मेंडेलीव्स जो है वो PERIODIC TABLE का जो पहला जो फ्रेमवर्क है वो, लेकिन पहला जो ढांचा है वो बनाया था Dmitri Mendeleev. So he is the hero here. Okay, तो PERIODIC TABLE में उन्होंने क्या किया, सबसे पहले उन्होंने पीरियड बनाया। पीरियड और ग्रुप का कॉन्सेप्ट दिमित्री मेंडेलीव से लाए। तो पीरियड क्या है बच्चों, ये जो हॉरिजॉन्टल रोज है इसको हम लोग पीरियड कहते हैं। How many periods were there in Mendeleev's periodic table? Seven, सात। और कितना ग्रुप थे उन्होंने? आठ ग्रुप बनाया हुआ था बच्चों, ठीक है। नाउ उन्होंने जो जो ग्रुप बनाया था वो ग्रुप में एलिमेंट्स को उन्होंने देखा, जो जो मैच कर रहा था प्रॉपर्टीज उस हिसाब से उस एलिमेंट को उस ग्रुप में डालते गए, ठीक है। तो ही वाज ऑलमोस्ट सक्सेसफुल, लेकिन उन्होंने क्या किया था, उन्होंने increasing order of atomic mass से सजाया था। तो मेंडेलीव PERIODIC TABLE का जो, अ, लॉ था या जो कहते हैं periodic law, it was based on atomic mass, increasing order of atomic mass. तो मेंडेलीव को भी कहीं ना कहीं ये लग रहा था कि ये प्रॉपर्टी रिपीट जो हो रहा है ये एटॉमिक मास के वजह से हो रहा है, ठीक है। प्रॉब्लम कहां हुआ, प्रॉब्लम कहां हुआ, ठीक है। प्रॉब्लम यहां पे हुआ कि मेंडेलीव ने आइसोटॉप्स के लिए जगह नहीं छोड़े थे। जैसे जैसे आइसोटॉप्स डिस्कवर होते गए, देखो व्हाट आर आइसोटॉप्स बच्चों, जैसे हम लोग जानते हैं कि हाइड्रोजन वन वन टू थ्री, जिसको हम लोग प्रोटियम, ड्यूटेरियम, ट्रिटियम कहते हैं, जिसमें एटॉमिक नंबर सेम है बट एटॉमिक मास डिफरेंट है, इसको आइसोटोप्स कहते हैं। अब क्योंकि मेंडेलीव्स का PERIODIC TABLE किस बेसिस पे बना था, एटॉमिक मास के ऊपर, तो उन्होंने आइसोटोप्स के लिए कोई जगह नहीं छोड़े थे। There was no space left for the isotopes. Okay, तो this was वन ऑफ द कह सकते हो कि ड्रॉबैक था मेंडेलीव PERIODIC TABLE का। ओके, और एक ड्रॉबैक था कि पोजीशन ऑफ हाइड्रोजन, हाइड्रोजन को कहाँ रखा जाए, हाइड्रोजन को ग्रुप वन में रखा जाए पहला एल्कली मेटल के साथ, या उसको ग्रुप सेवन में रखा जाए। ये एक बहुत बड़ा कंट्रोवर्सी चल रहा था जो मेंडेलीव ने सॉल्व नहीं कर पाया था। ठीक है, तो इसीलिए कहीं ना कहीं से उसका PERIODIC TABLE को भी में भी बहुत सारा फ्लॉज, बहुत सारा गलती, बहुत सारा खामियां निकलने रहा और उस PERIODIC TABLE को धीरे-धीरे रिजेक्ट कर दिया गया, या कह सकते हो कि उसका एप्लीकेशन नहीं हो पा रहा था, ठीक-ठाक उसका एप्लीकेशन नहीं हो पा रहा था, कुछ गलतियां निकल रहा था वहां से, कुछ ना कुछ एरर्स निकल रहे थे। लेकिन मेंडेलीव ने एक चमत्कार किया था। क्या चमत्कार किया था? उन्होंने ग्रुप्स और पीरियड्स का कॉन्सेप्ट लाया था। इसको भी छोड़ के जो एलिमेंट डिस्कवर नहीं हुआ था बच्चों, जो एलिमेंट डिस्कवर नहीं हुआ था, कुछ कुछ एलिमेंट का प्रॉपर्टी उन्होंने बता के चल गया था और वो प्रॉपर्टी आज भी सेम है, वो प्रॉपर्टी आज भी सेम है। ठीक है, जैसे मैं बताता हूं बच्चों, एक है एक्का सिलिकॉन, जिसको आज हम लोग जर्मेनियम के नाम से जानते हैं। एक्का सिलिकॉन, एक्का सिलिकॉन जिसको आज हम लोग जर्मेनियम के नाम से जानते हैं, जिसको हम लोग आज जर्मेनियम के नाम से जानते हैं। बच्चों एक्का सिलिकॉन जिसको हम लोग आज जर्मेनियम के नाम से जानते हैं, ठीक है, उन्होंने कहा जर्मेनियम तब डिस्कवर नहीं हुआ था, तो एक्का मतलब क्या होता है? आगे, सिलिकॉन का आगे, मतलब सिलिकॉन के नीचे जो आ रहा है वो एक, वो है जर्मेनियम। तो इसीलिए उन्होंने नाम दिया था एक्का सिलिकॉन, मतलब अगर सिलिकॉन का आगे जो डिस्कवर होगा उसका नाम उन्होंने एक्का सिलिकॉन रखा था और उसका प्रॉपर्टी बता दिया था। और जब बाद में डिस्कवर हुआ जर्मेनियम का, तो देखा गया कि उसका सारे के सारे प्रॉपर्टीज जो उन्होंने बोला था वो सब मैच कर रहा था। सो हुआ ना बच्चों ये एक मिराकल, राइट? तो शायद उसको जादू वादू आता होगा, ठीक है। उसी तरह बच्चों एक्का एल्यूमिनियम जो बाद में जिसका नाम हो गया गैलियम, एक्का एल्यूमिनियम मतलब एल्यूमिनियम के बाद आता है गैलियम, तो उनका भी प्रॉपर्टी उन्होंने प्रेडिक्शन कर दिया था। So this was Mendeleev periodic table. Although इतना अच्छा PERIODIC TABLE बना था, लेकिन कुछ डिसएडवांटेज, कुछ डीमेरिट्स के वजह से ये PERIODIC TABLE को रेक्टिफिकेशन बहुत जरूरी था। इसके बाद तो आज का सुपर हीरो आ गया, उनका नाम है हेनरी मोस्ले। तो बच्चों I hope कि समझ में आ रहा है किस तरह से PERIODIC TABLE धीरे धीरे डेवलप किया, कॉन्सेप्ट ऑफ क्लासिफिकेशन कैसे धीरे धीरे डेवलप किया। ओके, इसके बाद आया कौन? Moseley, Henry Moseley, Henry Moseley. बच्चों हेनरी मोस्ले ने पहला बार एलिमेंट्स को सजाया in the increasing order of, in the increasing Increasing order of atomic number, yes atomic number. तो इतना देर तक जो भी साइंटिस्ट आ रहे थे या जो भी केमिस्ट आ रहे थे वो लोग एटॉमिक मास पे ध्यान दे रहे थे। ये पहला एक बंदा था हेनरी मोस्ले, जो जिसको लगा कि नहीं atomic number is more prominent, atomic number होना चाहिए, ठीक है। तो उन्होंने क्या किया, सारे एलिमेंट को एटॉमिक नंबर वाइज सजा दिया, वन टू थ्री फोर करके सजाते गए और सारे प्रॉब्लम सॉल्व्ड। जो भी प्रॉब्लम मेंडेलीव PERIODIC TABLE में आ रहे थे वो सारे प्रॉब्लम सॉल्व, ठीक है। तो क्योंकि एटॉमिक नंबर वाइज सजा रहे थे तो आइसोटोप्स का जरूरत नहीं पड़ा। ओके, पोजीशंस भी क्लियर हो गए, किसको कहां क्या पोजीशन मिलेगा। तो आज जो हम लोग PERIODIC TABLE देख रहे हैं बच्चों, वो एक्चुअली तुम्हारा हेनरी मोस्ले का रेक्टिफाइड, जो हेनरी मोस्ले ने बनाया है वो PERIODIC TABLE, वो फॉर्मेट हेनरी मोस्ले का बनाया हुआ है। हाँ, बेसिक फ्रेम स्ट्रक्चर जो है वो आया मेंडेलीव से, लेकिन उसको डेवलप किया कौन, हेनरी मोस्ले ने, ठीक है। तो हेनरी मोस्ले ने क्या किया बच्चों, यस PERIODIC TABLE को in the increasing order of atomic number से सजाया। So this become the periodic function. तो पीरियोडिक फंक्शन मतलब क्या, ये मेरा पीरियोडिक फंक्शन बन गया। ओके, पीरियोडिक फंक्शन बन गया। पीरियोडिक फंक्शन मतलब हो गया कि जो प्रॉपर्टी रिपीट कर रहे थे, according to Henry Moseley the atomic number is responsible. Atomic number के वजह से वो प्रॉपर्टी रिपीट कर रहे थे। बाद में देखोगे कि इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन रिस्पॉन्सिबल है, ठीक है। ये एटॉमिक नंबर से हम लोग का क्या आता है, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होता है, वैलेंस इलेक्ट्रॉन आता है। तो एक एक करके धीरे धीरे अपकमिंग लेक्चर्स में भी मैं सारा चीज हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो इसके बाद जो हेनरी मोस्ले ने बनाया उनका PERIODIC TABLE में उन्होंने भी क्या किया, पीरियड्स और ग्रुप्स में एलिमेंट्स को बांट दिया, ठीक है। उन्होंने भी सेवन पीरियड्स रखा, ठीक है, और बाकी जो एलिमेंट्स था उसको उस हिसाब से ग्रुप में बांट दिया, ठीक है। तो जो सिमिलर एलिमेंट्स थे उसको सिमिलर ग्रुप में रखे, और पीरियड मतलब हुआ पीरियड में सेवन पीरियड जो है उसको भी उस तरह से क्लासिफिकेशन करते गए, ठीक है। So this was Henry's Moseley classification. तो हेनरी मोस्ले ने क्या किया, सिमिलर एलिमेंट्स को सिमिलर ग्रुप में डालते गए, ठीक है, and increasing order of atomic number. Okay, तो, अ, मोस्ले का जो PERIODIC TABLE है वो डिपेंड करता है किसके ऊपर, एटॉमिक नंबर के ऊपर, ठीक है। इसको थोड़ा बहुत रेक्टिफाई किया कौन, बोर्स, नील बोर्स। इसके बाद इस PERIODIC TABLE को रेक्टिफाई किया, ओके। और आज जो हम लोग PERIODIC TABLE देख रहे हैं, it is the ultimate result of Henry Moseley and Niels Bohr, ठीक है, जिसको हम लोग कहते हैं मॉडर्न PERIODIC TABLE, ठीक है। तो what is the periodic function of और periodic law of modern PERIODIC TABLE, ये क्वेश्चन आता है बच्चों। तो periodic law of modern PERIODIC TABLE क्या होगा, किस बेसिस पे मोस्ले ने पीरियोडिक एलिमेंट्स को सजाया, in the increasing order of atomic number. तो यही बन गया क्या इसका पीरियोडिक लॉ। ठीक है, तो according to Heinrich Moseley the periodic law was, बताओ पीरियोडिक लॉ वाज क्या हो गया? तो उनको लगा कि the periodicity of the elements were due to the atomic number. ठीक है, जो पीरियोडिसिटी हो रहा था, पीरियोडिसिटी जो हो रहा था, what is periodicity? Repetition of the property. Periodicity of the elements किसके वजह से हो रहा था? एटॉमिक, एटॉमिक नंबर के वजह से हो रहा था। ठीक है, तो ये बन गया इसका पीरियोडिक लॉ। मतलब फिजिकल प्रॉपर्टी हो या केमिकल प्रॉपर्टी हो, वो अपने आप को रिपीट कर रहे थे, दोहरा रहे थे एक सर्टेन पीरियड में, एक सर्टेन स्पैन में। क्यों? Because of the atomic number. तो उसको लगा कि atomic number is the responsibility. तो अल्टीमेटली हम लोग कंक्लूड कर रहे हैं PERIODIC TABLE तब क्या हुआ बच्चों? यस, तो periodic table is a tabular form, right? Periodic table क्या हो गया? तो हम लोग क्या लिखेंगे? PERIODIC TABLE ये क्या हुआ? ये एक टेब्यूलर फॉर्म हुआ, ये एक टेब्यूलर फॉर्म हुआ। टेब्यूलर फॉर्म क्यों? क्योंकि ये टेबल जैसा दिखा रहा है, पीरियड्स दिखा रहा है, ग्रुप दिखा रहा है, तो एक टेब्यूलर फॉर्म हो गया जो हम लोग को अरेंजमेंट दिखाता है एलिमेंट्स का और उसका प्रॉपर्टीज को समझने में मदद करता है। ओके, यस, अंडरस्टूड, समझ में आ रहा है? तो ये एक टेबुलर अरेंजमेंट है, showing regular trends in tabular form, showing regular trends in, regular trends in, regular trends in properties, periodic properties, periodic properties. Okay बच्चों, तो आई होप कि समझ में आया होगा कि अब ये तुम लोग को समझ में आ गया क्लियरली कि किस तरह से PERIODIC TABLE डेवलप हुआ। ओके, सो इसका कंटिन्यूएशन वीडियो आ जाएगा। ओके, तो नेक्स्ट क्लास में मैं इसका कंटिन्यूएशन वीडियो लाऊँगा और उसमें मैं डिस्कस करूँगा कि पीरियड किसे कहते हैं, ग्रुप किसे कहते हैं। Thanks for watching, stay healthy, stay safe, thank you.